हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 30 दिसंबर 2021 और आज के The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan ias academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले एक क्वेश्चन जो आप लोगों का है कि एडिटोरियल पार्ट क्यों डिस्कस नहीं किया जा रहा, तो उसके बारे में मैंने जानकारी दी है टेलीग्राम पे कि 15 जनवरी 2022 से हम लोग एडिटोरियल पार्ट को स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, डेफिनेटली हम स्टार्ट करने वाले 15 जनवरी 2022 से, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे अभी इस टाइम पे जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है या देश में कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन, उसको लेकर एक एनालिसिस किया गया है कि देश के अंदर कोविड नाइन्टीन केसेस जो है वो इंक्रीज होने शुरू हुए किसके बाद? ओमिक्रॉन वेरिएंट के बाद। ओमिक्रॉन के बारे में बता दूं मैं आपको, साउथ अफ्रीका, बोत्सवाना जो कि अफ, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साउथ में पड़ेगी, इन कंट्रियों से ओरिजिन होता है और पूरी दुनिया के अंदर फैलना शुरू करता है। ओमिक्रॉन के बारे में अब तक की जो स्टडीज हुई है वो ये बताते हैं कि इसकी जो ट्रांस ट्रांसमिजिबिलिटी है या इसकी जो फैल, फैलने की स्पीड है वो और वेरिएंट से कहीं ज़्यादा आपको नज़र आएगी। लेकिन एक थोड़ी सी रिलैक्स वाली चीज़ ये है कि इस वेरिएंट के अंदर या ओमिक्रॉन के अंदर जो एक तरीके से सीरियस इलनेस है उसका परसेंटेज काफ़ी कम है, ठीक है। लेकिन देश के अंदर यहाँ पर बताया गया एक वीक पहले से अब तक 77% राइज देखने को मिला, खासकर अर्बन सेंटर के अंदर, यानी देश के बड़े शहरों में तेज़ी से फैला है। देश के अलग अलग राज्यों की सिचुएशन बताएगी। एक हफ्ते का एनालिसिस किया गया कि पिछले 8-10 दिनों में हुआ क्या है और किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है वायरस और केसेस के नंबर। यहाँ पर आप देखेंगे देश के अंदर 19 दिसंबर 2021 को 6,661 केस थे, अब ये हो गए नौ हज़ार एक सौ एक, एक सौ बत्तीस केस, ठीक है। इसके अलावा केरला, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल और तमिलनाडु और दिल्ली, ये पांच टॉप फाइव स्टेट है जिसमें बड़ी संख्या में या ओवरऑल देश के अंदर जो नंबर ऑफ केसेस इंक्रीज हो रहे हैं उनमें इन पांच राज्यों का बड़ा योगदान आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा यहाँ पर इससे पहले हम देख रहे थे कंटिन्यू जो है केस डिक्लाइन हो रहे थे, देश के अंदर कम हो रहे थे। और यहाँ पर इवन ये रिपोर्ट किया गया है कि टोटल जो केसेज है, ये केसेज किसके बताए गए किसके नहीं बताए गए वो अभी कंफर्मेशन नहीं किया गया, लेकिन ये बताया गया कि ट्वेंटी एट, सॉरी करेक्ट कर दूं आपको, 28 दिसंबर तक 9132 थे और उसके ठीक अगले दिन जो है 13,187 केस जो है रिपोर्ट किए गए, यानी एक दिन में लगभग 4000 केसेस जो है वो इंक्रीज हुए हैं और 76.6% इंक्रीज ओवरऑल देखने को मिला। इसमें अगर आप काउंट करेंगे अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, त्रिपुरा और छोटे यूनियन टेरिटरी, उनका डेटा इंक्लूड नहीं है, तो ये नंबर थोड़ा सा और इंक्रीज हो जाएगा। इनके अलावा यहाँ पर बताया गया कि सबसे बड़ा वेटेज जो है वो डेफिनेटली केरला के इस टाइम पे है, केरला लीड कर रहा है। और केरला के बाद अगर आप देखेंगे जो मेजर सिटीज़ है मुंबई, पुणे, थाने, कोलकाता, बेंगलुरु, चेन्नई, अहमदाबाद, दिल्ली, यहाँ पर बड़ी संख्या में केसेस को रिपोर्ट किया जा रहा है और परसेंटेज जो है डेफिनेटली हाई हुआ है। दिल्ली में तो 923 केस जो है वो लगभग 600% राइज आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा मुंबई जो है वो अगर ओवरऑल परसेंटेज की बात करें तो सबसे ज़्यादा 15% के आसपास जो है वो केसेज रिपोर्ट किए जा रहे हैं। इन केसेज में सबसे ज़्यादा केसेज किसके हैं? ओमिक्रॉन वेरिएंट के हैं। ये भी कंफर्म किया जा रहा है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट देश के अंदर तेज़ी से फैल रहा है। इसके अलावा डेल्टा वेरिएंट पहले से ही था, उसके बाद ओमिक्रॉन वेरिएंट का आना ये हमारे हॉस्पिटलाइजेशन को और आईसीयूज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा इश्यू क्रिएट कर सकता है। हालांकि ओमिक्रॉन वेरिएंट के बारे में माना जा रहा है कि ये सीवियर कंडीशन कम होती है, माइल्ड सिम्टम रहते हैं। इसके बाद यहाँ पर जब माइल्ड सिम्टम होंगे, लोग ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होंगे, पर्सनली उनको फील नहीं होगा कि वो बहुत ज़्यादा बीमार है, तो हॉस्पिटल में एडमिट होने की ज़रूरत कम होगी। लेकिन अगर केस एक लेवल से ज़्यादा बढ़ते हैं तो डेफिनेटली वो कंसर्न है। देश के अंदर अगर वैक्सीनेशन के स्टेटस की बात करें तो 63% फुली वैक्सीनेटेड अडल्ट है और 89, 89% के आसपास पार्शली। पार्शली वैक्सीनेटेड का मतलब होता है कि एटलीस्ट उन्होंने सिंगल डोज ज़रूर ली है। तो ये डेटा अभी तक आपको देखने को मिलेगा। हालांकि इसको लेकर कोविड नाइन्टीन के ओमिक्रॉन को लेकर ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है कि देश में इस टाइम पे क्या चीज़ें चल रही है उसके बारे में जानना ज़रूरी है। इसके बाद इस केस को लेकर या ओमिक्रॉन की सीवियरिटी को लेकर जो एक स्टडी हुई है इंस्टाकोग में, वहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे इंस्टाकोग में और उसके बारे में बात करेंगे। पेज नंबर 12 पे यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो जीनोम सीक्वेंसिंग के जो डेटा आते हैं उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जैसे कोविड नाइन्टीन का ओमिक्रॉन वेरिएंट शुरू होता है तो एक प्रॉब्लम शुरू होती है, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन लगा दिए जाएंगे, रूल रेगुलेशन शुरू हो जाते हैं। ये दिल्ली की एक फोटोग्राफ है दिल्ली मेट्रो के बाहर की, और उसमें आप देखिए कितनी ज़्यादा भीड़ है। दिल्ली मेट्रो में अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, अगर 50% अगर दिल्ली मेट्रो में रिस्ट्रिक्शन लगा दी और दिल्ली मेट्रो में एक सीट से अगले सीट, मतलब आप देखेंगे उसमें एक की गैप आपको देना है, तो दिल्ली मेट्रो में जगह ही टोटल कुछ लोगों की बनेगी और जो क्राउड और जो पॉपुलेशन होती है दिल्ली मेट्रो में उसको आप कैसे मैनेज करेंगे, ये एक डेफिनेटली सीरियस इशू होने वाला था। इसीलिए एंट्री करने के लिए लाइन केवल एंट्री करने के लिए एंट्री करेंगे, उसके बाद जो प्रोसीजर होगा और उसके बाद ट्रेन में जाएंगे, तो ये लाइन कितनी लंबी होगी आप इमेजिन नहीं कर सकते। तो यहाँ पर एक क्रिटिकल सिचुएशन भी क्रिएट होगी कि ऑर्डर जो हुए हैं कि भाई आप 50% की कैपेसिटी चलाइए, ये सारी चीज़ें वो लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं। अल्टरनेट्स नहीं है, ये एक बड़ा इशू है। इसके अलावा एफ सी आर ए वाला जो टॉपिक है लगातार न्यूज़ में है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, इसको लेकर एक जुडिशियल प्रोसीजर के बारे में भी कुछ चीज़ें बताई, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर फिर से ये न्यूज़ में है, थोड़ा सा फिर पढ़ेंगे और मेनली हम लोग डिस्कशन करेंगे जो एक और पेज पे है वो है जुडिशियल प्रोसीजर के बारे में, क्या बात बोलती है सुप्रीम कोर्ट या इसमें एफ सी आर ए को एक्सटेंड करने या मॉनिटरिंग क्यों कर रही है सरकार, उसके बारे में। सेंटर में extend December 31 deadline for F C R A renewal, यानी फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंडर जो भी एनजीओ फंडिंग प्राप्त कर रहे हैं वो आपको रिन्यूअल करवाना था 31 दिसंबर तक, लेकिन वो डेडलाइन को हो सकता है सेंटर जो है वो एक्सटेंड कर दे। बहुत सारे एनजीओ जो हैं रजिस्ट्रेशन करवाने एक, एक तरीके से वो रजिस्ट्रेशन उन्होंने नहीं करवाया, रिन्यू नहीं करवाया, उसके बारे में जानकारी दी गई। 2020 में एक मेजर चेंज हुआ था। 2020 में इसमें अमेंडमेंट किया गया था और अमेंडमेंट के अंदर क्या हुआ था बेसिकली उसके बारे में बात, बातचीत हुई है। पहला ये बताया गया कि भाई सभी एनजीओ को रजिस्ट्रेशन करवाना ज़रूरी है जो कि फॉरेन फंडिंग करते हैं। दूसरा, आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मेन ब्रांच जो है दिल्ली में, वहाँ पर आपका अकाउंट होना चाहिए। इसके अलावा आपको मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री से सर्टिफिकेशन लिया जाना, लेना है और उसके बाद आपका प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट होगा। फॉरेन फंड को अगर आप फॉरेन फंड, फॉरेन से फंडिंग ले रहे हैं एनजीओ के कॉन्टेक्स्ट में तो आपको प्रॉपरली मॉनिटरिंग की जाएगी। इससे पहले आप देखेंगे 31 दिसंबर डेडलाइन थी, आप रिन्यू करवा सकते हैं। उसके बाद इंक्रीज़ करेंगे नहीं करेंगे वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और बहुत सारे एप्लीकेशन जो है उनको स्क्रूटनाइज नहीं किया जा रहा है। माना यह जा रहा है कि अभी जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में जो डिपार्टमेंट इसको कहीं ना कहीं मॉनिटर करता है, उसमें का स्टाफ की कमी होने की वजह से जो है वो बैकलॉग है, कुछ लोगों का ट्रांसफ़र हुआ है जिसकी वजह से प्रॉपर टाइम जो टाइम पे फंक्शन नहीं हो रहा। इनके अलावा जो एफ सी आर ए की अंडर जो एक चैरिटी है, एक मिशनरी है जो कि कोलकाता में काम करती है, इसके देश के अलग-अलग हिस्सों में अकाउंट्स भी हैं। तो यहाँ पर इनको जो डिनाई कर दिया गया था कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है नहीं होगा रिन्यू को लेकर। और ये चैरिटी को माना जाता है कि नोबेल लॉरेट मदर टेरेसा के टाइम पे सेटअप करी गई थी। और कुछ बहुत सारे एक तरीके से यहाँ पर बोला गया कि बहुत सारे एनजीओ है जो अभी भी नोटिस पर रखे गए हैं। सरकार का ये मानना है, सरकार से जब पूछा गया कि भाई आप ये क्यों कंपलसरी कर रहे हैं और इसमें मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ही क्यों इन्वॉल्व है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। इसके बाद पेज नंबर 10 पे आप जाएंगे, सेम न्यूज़ को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। Centre had justified F C R A non renewal in top court. और यहाँ पर पूछा गया कि भाई फॉरेन फंडिंग को हमें मॉनिटरिंग करना बहुत ज़रूरी है। सरकार ने कहा कि फॉरेन फंडिंग को हम मॉनिटरिंग करेंगे। दूसरा, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर क्यों इन्वॉल्व है उसके बारे में बताया गया। तो यहाँ पर बताया गया कि foreign contribution regulation act F C R A इनका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंपलसरी है। और ऑडिट इरेगुलेटरीज देखने को मिली, यानी इन इस मिनिस्ट्री मिशनरी का जो, जो चैरिटी के लिए जानी जाती है, इसको क्यों रिन्यू नहीं किया गया, क्योंकि ऑडिट इरेगुलेटरीज है, ऑडिट प्रॉपरली नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट में सरकार की तरफ से जवाब दिया गया और इसमें पूछा गया कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर एक, एक जो अमेंडमेंट हुए थे एफ सी आर ए के अंदर 2020 में, उसके बारे में जानकारी दी गई। और बहुत सारे एन जी ओज ऐसे हैं जो फिलान्थ्रोपिक एक्टिविटीज़ करते हैं देश के अंदर, वो क्यों एक तरीके से इनको रोका गया या रिन्यू किया गया या रिन्यू होने से प्रोसीजर ये सारी चीज़ें ऐड करेगी, उसके बारे में सरकार ने जवाब दिया है। यहाँ पर ये बताया गया, सरकार ने बताया पहली बात तो भाई कोई फंडामेंटल राइट का इश्यू नहीं है, कोई हमने फंडामेंटल राइट का वायलेशन नहीं किया गया है, ठीक है। अगर आप फॉरेन फंडिंग लेते हैं और अगर आप फॉरेन फंडिंग लेते हैं तो उसका स्क्रूटनाइज करना, उसको एनालिसिस करना कि किसके लिए किस उद्देश्य से वो लिया जा रहा है, तो उसकी जानकारी हमारे पास होनी चाहिए। डेफिनेटली वो मॉनिटरिंग हो, क्योंकि बड़े लेवल पर सरकार ये बोल रही है कि इस तरह के कंट्रीब्यूशन जो है वो कहीं ना कहीं उसका मिसयूज़ होने की पूरी पॉसिबिलिटी है। तो फॉरेन फंडिंग अगर हमारी नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को नुकसान पहुंचाएंगे तो हम उस तरह के एनजीओज़ को, उस तरह की फंडिंग को हम लोग रिन्यू नहीं करेंगे, अप्रूवल नहीं करेंगे। बहुत ही बोल सकते हैं कि सख्त लहजा है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर का कि इस तरह की अमाउंट को क्लोज स्क्रूटनी करी जाएगी जो कि नेशनल सिक्योरिटी इंटीग्रिटी जहां पर भी इन्वॉल्व होगी। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि इस तरह के जो इंस्टीट्यूशन है, कोई भी इंस्टीट्यूशन फॉरेन फंडिंग से हमारे देश को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करेगा, राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को प्रभावित करेगा, उस तरह के एनजीओज़ को जो है वो कहीं ना कहीं हम लोग इस तरह परमिशन नहीं देंगे, या कोई भी इस तरह का इंस्टीट्यूशन जो फॉरेन फंडिंग के बेसिस पर काम करता है। अब ये सवाल पूछा गया कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर ही क्यों है, क्योंकि इसके अंदर देश में नेशनल सिक्योरिटी का इशू है, integrity of the national involve है, और इन सारी ट्रांजैक्शन को मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर नज़र रखता है इनके ऊपर। इसलिए ज़रूरी है कि हम एक मैकेनिज्म को स्ट्रेंथन करें, ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी को बढ़ाएं। और उसके बाद क्योंकि आपको जानकारी होगी या नहीं होगी तो मैं बता दूं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के बाद, पीएमओ के बाद जो सेकंड मोस्ट पावरफुल मिनिस्ट्री है वो होती है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, क्योंकि ये बहुत बड़ी मिनिस्ट्री है और इसके अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स आते हैं, तो यहाँ पर इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसलिए ये मिनिस्ट्री इसको रूल एक तरीके से नोडल एजेंसी की तरह काम करती है और इम्पोर्टेंट रोल जो वो प्ले करती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सेकंड एक और न्यूज़ है छोटी सी, उसके बारे में पढ़ेंगे। हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है एन वी रमन्ना साहब, इन्होंने ये बताया कि न्यूज़ को व्यूज़ के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो जर्नलिस्ट है उनको लेकर एक इम्पोर्टेंट बात इन्होंने बोली है कि इससे ज़्यादा खतरनाक कुछ नहीं हो सकता डेमोक्रेसी के लिए कि आप जर्नलिज्म कर रहे हैं और जर्नलिज्म में आप कोई न्यूज़ दिखा रहे हैं वो व्यूज़ की तरह प्रेजेंट कर रहे हैं, ये चीज़ें नहीं होना चाहिए। और अगर आप जर्नलिस्ट की अगर हम बात करते हैं तो आपकी एक तरीके से वन साइडेड नहीं होना चाहिए, बिना किसी इन्फ्लुएंस के जो है वो आपको फंक्शन करना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि कई बार ये देखने को मिलता है कि जुडिशरी से पहले एक तरीके से मीडिया ट्रायल भी इस तरह के वर्ड भी आप यूज़ कर सकते हैं। मीडिया ट्रायल की मीडिया ने बता दिया कि ऐसे हुआ ऐसे हुआ। आपको न्यूज़ पर फोकस करना चाहिए। जुडिशियल प्रोसीजर में या आप उस तरीके से करना कि ये सारी चीज़ें सही हो रही है गलत हो रही है उसको लेकर। इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला कि डेफिनेटली हम लोग जर्नलिस्ट का रिस्पेक्ट करते हैं, आप बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट स्ट्रगल के अंदर काम करते हैं और आपके सामने चैलेंज होते हैं कि आप सही बोले और एक तरीके से सोसाइटी के सामने एक पिक्चर प्रेजेंट करें, बट आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस तरह आपको ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी काफ़ी डिफिकल्ट, यानी किसी भी चीज़ से प्रभावित हुए बिना अपना विचार रखिए और आप न्यूज़ दिखाइए, उस पर जो है वो कहीं ना कहीं मीडिया ट्रायल जैसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, इस तरह की कंक्लूजन आप बोल सकते हैं। इसके अलावा दानिश सिद्दीकी के बारे में मेंशन किया गया कि दानिश सिद्दीकी जो है एक man with a magical eye थे, राइटली रिगार्ड किया गया और फॉरमेस्ट फोटोग्रा फोटो जर्नलिस्ट थे इस ईरा के। दानिश सिद्दीकी के बारे में बता दूं मैं, अफ़गानिस्तान में जो अभी पावर में है तालिबान, उन वहाँ पर ये गए थे तो वहाँ पर इनकी हत्या कर दी गई थी दानिश सिद्दीकी। तो इनके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे थे, तो इनके बारे में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन ज़रूर होनी चाहिए। इसके अलावा पूरे देश में, दुनिया में क्या हो रहा है वो हम चीज़ें पढ़ेंगे और क्या क्या इंपॉर्टेंट बात हो रही है। तमिलनाडु ने अपनी एक वुमेन पॉलिसी का ड्राफ्ट जो है अनवेल किया है। तमिलनाडु के बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। तमिलनाडु की जो महिलाओं को लेकर एक ड्राफ्ट पॉलिसी, इसमें क्या बातें बताई गई है और कितना इंपॉर्टेंट इस तरह की चीज़ें, ये डेफिनेटली गेम चेंजर हो सकती है। यहाँ पर यह बताया गया कि जितनी भी स्कूल में और कॉलेज में लड़कियाँ पढ़ेंगी उनके लिए मार्शल आर्ट जो है मैंडेटरी कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर मनरेगा के अंदर कोई महिला एक तरीके से अपने घर की अध्यक्ष है या सिंगल हैंडेड उसको लीड करती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में मनरेगा के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट मिलता है उसमें 50 एडिशनल डेज जो है वो इंक्लूड किए जाएंगे। अभी आप 100 डेज देखेंगे, 100 में से प्लस 50 करेंगे तो आपको 150 डेज हो जाएंगे। इसके अलावा पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन जो है 33.3% होगा। और तमिलनाडु के स्टेट की जो न्यू पॉलिसी फॉर वुमेन है ये बेसिकली पास करी गई है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। इवन जो ट्रांसपोर्टेशन के अंदर भी वुमेन फ्रेंडली बनाना, जिसमें पहला हाफ जो होगा बसेस का वो महिलाओं के लिए रिजर्व होगा, इस तरह की पॉलिसीज़ को तमिलनाडु ने एक ड्राफ्ट जो रिलीज़ किया। ये पॉलिसी फाइनल नहीं है, ये एक ड्राफ्ट है, यानी एक तरीके से एक बोल सकते हैं कि रो आइडिया आप देखिए इस तरह की पॉलिसी हमारी होगी। मेन पॉइंट बताएंगे, इसको लेकर एनालिसिस होगा और उसके बाद आपसे बेसिक बेसिक चीज़ें जो है वो ओपिनियन हो सकता है लोगों से, पॉलिटिकल पार्टी से, उसके बाद फाइनल पॉलिसी जो है वो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की, और यहाँ पर ये न्यूज़ क्या है, भारतीय किसान union against opening of dairy sector. Dairy sector क्या दूसरी कंट्रीज़ के लिए भी खोलने के बारे में सरकार प्रपोजल कर रही है? अगर कर रही है तो किस तरीके का प्रपोजल, उसके बाद उसको क्रिटिसिज्म किया गया। यहाँ पर मैं बता दूँ कि जब भी एनालिसिस, क्रिटिकल एनालिसिस इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे, आपको ध्यान रखना कि आप दोनों पक्षों को समाहित करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे। यहाँ पर एक पक्ष का विचार है कि ये नहीं होना चाहिए, सरकार क्यों कर रही है उसका पक्ष भी आपके पास होना चाहिए। ओवरऑल आपको एनालिसिस, क्रिटिकल एनालिसिस में एंड में जो एंड करना है वो डेफिनेटली आपको ये बताना है क्या इंप्रूवमेंट किए जा सकते हैं, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप मेंशन करेंगे। यहाँ पर यह बताया गया कि फार्मर यूनियन जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ जो डील हो सकती है उसका विरोध कर रहे हैं। यहाँ पर डिस्कशन या ये हो रहा है कि कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में है या होने के बारे में डिस्कशन हो रहा है, खासकर भारत की डेयरी सेक्टर और ऑस्ट्रेलियन डेयरी मेजर के बीच में। इसको जो है वो 2022 तक दोनों फुल ट्रैक पर लेके जाएंगे और उसमें डिस्कशन होने की पॉसिबिलिटी है। इसके अलावा यहाँ पर जो फार्मर यूनियंस है, भारतीय किसान यूनियन, उन्होंने बताया कि हम इसका विरोध करते हैं। इसके, इससे पहले भारत जो है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप से अपने आप को विड्रॉल कर चुका है। मैं आपको बता दूं आरसीईपी के बारे में, 15 नेशन का एक ग्रुप है। पहले 16, क्योंकि भारत भी ऐड होता था, अब 15 इसमें है टोटल। मैं 10 तो आसियान कंट्री होगी, ठीक है। इसके अलावा New Zealand, Australia, South Korea, Japan और चाइना, टोटल 15 कंट्री इसके अंदर होगी। ये इसका एक इम्पोर्टेंट पार्ट है, यहाँ पर मेंशन भी किया गया है 15 country block of RCEP, regional comprehensive economic partnership, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है कि भारत जो है आरसीईपी मेंबर और ऑस्ट्रेलिया के साथ, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया भी आरसी, आरसीईपी का मेंबर है, बायलैटरल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के थ्रू जो है वो भारत का डेयरी सेक्टर ऑस्ट्रेलिया के लिए ओपन कर सकती है। इसका मतलब ये होगा कि अगर यहाँ पर बात करें तो ये भारतीय किसान यूनियन ये बोल रही है कि पहले से ही भारत का जो सेक्टर है, भारत का डेयरी सेक्टर है, एग्रीकल्चर सेक्टर है, स्ट्रेस फेस कर रहा है। अगर यहाँ पर कोई और आता है, एंट्री करता है, तो डेफिनेटली भारत के डेयरी सेक्टर को ये चैलेंज करेगा। ये एक इम्पॉर्टेंट इशू आपको देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर न्यूज़ के अंदर। जो यहाँ पर एक वर्ड मेंशन किया गया free trade agreement. Free trade agreement का सिंपल सा एक मतलब ये होता है कि जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होगा उसमें जो ड्यूटी और बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होते हैं उसको कम कर दिया जाएगा, या तो कुछ प्रोडक्ट पर ड्यूटी बिल्कुल नहीं लगेगी, कस्टम ड्यूटी जितनी भी होती है वो नहीं लगेगी, या उनको मिनिमाइज़ किया जाएगा, उनको बहुत ज़्यादा स्मूथ कर दिया जाएगा। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ हम लोग इनिशिएट करने वाले हैं, उसको लेकर लगातार डिस्कशन और नेगोशिएशन भी कंटिन्यू हो रहा है। अब आपसे एक सवाल पूछते हैं, क्योंकि क्वेश्चन आज हुए नहीं तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाना नेचुरल सी बात है। आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है कि अगर हम बात करते हैं मिल्क के टोटल प्रोडक्शन के बारे में, दुनिया की नंबर वन कंट्री कौन सी है जो ओवरऑल मिल्क का प्रोडक्शन, दूध का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा करती है। सेकंड आप लोगों से क्वेश्चन ये है, यहाँ पर बात हुई है दो कंट्री, एक ऑर्गेनाइजेशन की जिस, जिसका नाम है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, ठीक है। आपको ये ये सर्च करना है, ये पता करना है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है ईस्ट एशिया समिट, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ईस्ट एशिया समिट, इसके अंदर क्या इंडिया मेंबर है या नहीं। अगर है तो इसके अलावा मैं आपको एक छोटा सा हिंट भी देता हूँ कि इसमें आसियान कंट्री तो आएंगी 10 की 10, इसके अलावा इंडिया है या नहीं ये मेंशन करना। और दूसरा, इंडिया के अलावा कौन कौन सी कंट्री, आप आसियान को ग्रुप रखिए, वो 10 कंट्री का ग्रुप है, उसके अलावा कौन कौन सी कंट्री इसमें इंक्लूड है वो आप ज़रूर मेंशन करिए। नहीं मेंशन करेंगे तो आप इसको सिंपली सर्च करिए, देखिए क्या क्या इंपॉर्टेंट इसके अंदर कंट्री इंक्लूड होगी।
इसके बाद पेज नंबर 12 पर हम जाएंगे। पेज नंबर 12 पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। Omicron has high immune escape potential, यह ये इन्फॉर्मेशन दी गई है इंसाकोग द्वारा। यहाँ पर ये बात हो रही है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट को लेकर जो स्टडीज़ हो रही है, जिसके बाद जो रिसर्च जो एनालिसिस किया जा रहा है, उसमें ये बताया गया कि इसका इम्यून एस्केप पोटेंशियल जो काफ़ी ज़्यादा हाई है, ये डेटा दिया गया इंसाकोग के द्वारा। अब इंसाकोग क्या है, बेसिकली जीनोम सीक्वेंसिंग के थ्रू जो एनालिसिस किया जाता है उसके बारे में बताया गया। इसके अलावा इनिशियल एस्टिमेट ये भी बोलते हैं कि इलनेस की जो कंडीशन है कि अगर कोई लोग बीमार हो रहे हैं तो वो काफ़ी कम है या सिविरिटी लेवल जो है वो काफ़ी लो है, लेकिन ये जो इशू है कि इम्यून एस्केप कर रहा है ये काफ़ी ज़्यादा डिफिक काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है। इंसाकोग का मतलब है सारस कोविड टू को लेकर जो इंडियन जीनोमिक सीक्वेंसिंग कंसोर्टियम है, ये एनालिसिस करता है डेटा को, उसके बारे में बताया गया। और ये बताया गया कि इसके इनिशियल एस्टिमेट ये बोलते हैं कि ये प्रीवियस आउटब्रेक से इसका इलनेस का जो लेवल है वो तो कम है, लेकिन यहाँ पर जो एक इशू आता है कि भाई इस ये कहीं ना कहीं वैक्सीन की जो एबिलिटी है फंक्शन करने को लेकर या प्रायर इन्फेक्शन से प्रोटेक्शन करने को लेकर, उसको कहीं ना कहीं ये स्केप कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि अभी डेल्टा वेरिएंट जो है डेफिनेटली मोस्ट प्रिविलेंट है और पूरी दुनिया के अंदर और वेरिएंट ऑफ कंसर्न है, लेकिन ओमिक्रॉन वेरिएंट तेज़ी से इसको डिस्प्लेस कर रहा है और इसने साउथ अफ्रीका को डिस्प्लेस कर दिया है, सदर्न अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को। इसके अलावा यूके के अंदर एक डोमिनेंट वेरिएंट की तरह आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि इनिशियल जो एस्टिमेशन है सिविरिटी, सिविरिटी ऑफ इलनेस की, इसके बारे में बताया गया कि प्रीवियस आउटब्रेक के बारे में वो उसके कंपेयर में थोड़ा कम है, लेकिन इसको और ज़्यादा एनालिसिस करने की ज़रूरत है और सर्वेलेंस स्ट्रेटजी जो है कंटिन्यू करनी चाहिए। अब इम्यून एस्केप क्या होता है उसके बारे में बात करूंगा, लेकिन उससे पहले एक सवाल आप लोगों से है। यहाँ पर एक वर्ड मेंशन किया गया जीनोम, ठीक है। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि जीनोम सीक्वेंसिंग का मतलब क्या होता है, जीनोम सीक्वेंसिंग के एप्लीकेशन क्यों, क्यों है, आ, क्या होते हैं, क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और UPSC सिविल सर्विस में जीनोम सीक्वेंसिंग को लेकर एक सवाल भी डायरेक्टली प्रीलिम्स में या मेंस में पूछे जा चुके हैं, आने वाले टाइम में भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं इन इम्यून एस्केप क्या होता है। इम्यून एस्केप का मतलब क्या होता है, एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ये दो पॉइंट है, ये ब्लू कलर के दो डॉट दिखाई दे रहे हैं आपको, ठीक है। ये मान लेते हैं कि आपने एक तरीके से नेचुरली आप इन्फेक्ट हुए, आपकी बॉडी के अंदर एंटीबॉडी डेवलप हुई, ठीक है। इसके बाद आपने क्या किया, वैक्सीनेशन भी लगवा ली, तो आपके अंदर होगी डबल, डबल इम्यूनिटी, या आप इसको बोल सकते हैं कि हाइब्रिड इम्यूनिटी। लेकिन कई बार आपने देखा होगा, मैं एग्जांपल आपको देता हूँ एक सिंपल सा, जैसे आप किसी फोर लेन पर है, नेशनल हाईवे पर है और ये टोल प्लाजा आ जाता है, ठीक है। तो टोल प्लाजा को कई लोग क्या करते हैं, पैसे बचाने के लिए यहाँ से कोई लेफ्ट साइड से या राइट साइड से छोटा सा रूट निकलेगा और यहाँ से कट करके यहाँ फिर से हाईवे पर आ जाते हैं। तो ये क्या कर रहा है ओमिक्रॉन वेरिएंट, ये आपकी एंटीबॉडी आपके पास हो गया आपकी बॉडी में, लेकिन ये अपना टोल बचाते हुए यहाँ पर फोर लेन पे वापस आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ये इनको इम्यूनिटी को स्किप कर रहा है। ये बेसिक सा कंसेप्ट है कि आपको थोड़ा सा कनेक्ट कर पाएँ, समझा पाएँ थोड़ा और इंटरेस्टिंग तरीके से, तो उसके बारे में तो ये बेसिक आपको इम्यूनिटी एस्केप की तरह नज़र आएगा। इसके अलावा यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट एक इन्फॉर्मेशन है और मैं ये कहूँगा कि ये एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं इसको कंसिडर करूँगा। अटल इनोवेशन रैंक जो है दिए गए हैं आईआईटी और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस को के कॉन्टेक्स्ट में। इनमें Indian Institute of Technology, Indian Institute of Science, ये इन्होंने टॉप पोजीशन हासिल करी है। अटल इनोवेशन, इनोवेशन का मतलब ये होता है कि कोई चीज़ आप नए तरीके से तैयार कर रहे हैं, कोई चीज़ें आप एक तरीके से स्टार्टअप के बारे में, इस तरह की चीज़ें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि देश के top seven Indian Institute of Technology और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, ये टॉप टेन में तो आठ केवल यही है कि आप साइंस की इंस्टीट्यूशन है या सात जो आईआईटी इंक्लूड करी गई है इसके अंदर। और ये ये बेसिकली एक रैंकिंग रिलीज़ करी गई है Atal ranking of institutional institution on innovation achievement, जिसका नाम है अराइया करके, ठीक है। इसमें सबसे पहला रैंक मिला है आईआईटी मद्रास को, सेकंड रैंक मिला आईआईटी बॉम्बे को, इसके बाद दिल्ली, कानपुर, रुड़की है, इसके बाद इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि आईआईटी हैदराबाद, खड़गपुर, आईआईटी, यहाँ पर national institute of technology Calicut है और Motilal Nehru national institute of technology, top ten institution के बारे में बताया गया। इसके बारे में बेसिक जानकारी दी गई कि यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज़ किया गया है इनिशिएटिव है, जिसमें सिस्टमेटिकली रैंकिंग करना है हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन का कि एक इन इंस्टीट्यूशन के अंदर कितना इनोवेशन को लेकर काम हुआ है, स्टार्टअप को लेकर काम हुआ है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट को लेकर काम हुआ है और इसके अंदर स्टूडेंट और फैकल्टी का क्या इंपॉर्टेंट रोल, उन सब चीज़ों को की पैरामीटर की तरह रखा गया। इसके अलावा इसमें एवेल्यूट किया जाता है अलग अलग पैरामीटर के बेसिस पर कि आपने कितने पेटेंट फिल करे, आपके पेटेंट कितने ग्रांट हुए और नंबर ऑफ रजिस्टर्ड स्टूडेंट कितने हैं, फैकल्टी कितने स्टार्टअप में, आपने कितना फंड जनरेट किया, ठीक है, ये सारी चीज़ों के बेसिस पर। इसके अलावा जो यहाँ पर आप देखें institution to promote innovation and entrepreneurship जो रैंकिंग हुई है, ये बेसिकली इसमें आईआईटी और कई सारी कैटेगराइजेशन किया गया कि एक तो सेंट्रली फंडेड TECHNICAL इंस्टीट्यूशन है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, state stand alone technical college है, private university, private stand alone technical college है, non technical government and private universities and institution है। ये सारी चीज़ें बताई गई। मिनिस्ट्री ने ये भी बताया कि भाई पहले जो इंस्टीट्यूशन होते थे उसके कंपेयर में अब डबल हुए हैं और जब स्टार्ट हुआ था उससे चार गुना इंक्रीज हुए हैं पहले एडिशन से, ठीक है। ओवरऑल देश में इंस्टीट्यूशन के पार्टिसिपेशन को बढ़ाया गया है और ये जो रैंकिंग है डेफिनेटली ये एक तरीके से एनालिसिस करना कि हमारे देश के अंदर एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनोवेशन के मामले में किस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर है, किस तरह की चीज़ें स्टार्ट हुई है, उनको लेकर एक एनालिसिस करते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रैंकिंग आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर एक DEFENCE पर्सपेक्टिव से न्यूज़ है, more DEFENCE systems to be locally manufactured, ये बात बताई गई है। DEFENCE मिनिस्ट्री ने नोटिफाई किया है कि ये ढाई हज़ार ऐसी लिस्ट टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास एक लिस्ट होगी सब सिस्टम की और कंपोनेंट की जो देश के अंदर ही तैयार की जाएगी। इसके बारे में जानकारी दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE के द्वारा कि अभी दो सौ नौ, टू जीरो नौ नाइन जो है मेजर प्लेटफॉर्म जो है इंक्लूड है इंडिजीनियस मैन्युफैक्चरिंग लिस्ट के अंदर। यानी सरकार क्या चाह रही है उसके बारे में जानकारी आपको दे दूं। सरकार की प्लानिंग ये है कि DEFENCE इक्विपमेंट जो है देश के अंदर ही तैयार हो, इंपोर्ट पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी ना हो, खासकर उन इक्विपमेंट को लेकर जो हम अपने देश में तैयार करने की कैपेसिटी है या इस तरह की इंडस्ट्री को सेटअप किया जा सकता है। आत्मनिर्भर भारत के, के अंडर जो है ये भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव होगा। और यहाँ पर ये बताया गया कि फॉरेन एक्सचेंज को ये जो है सेव करेगा। फॉरेन एक्सचेंज काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। 1990 के आसपास अगर आप देखेंगे भारत में जो इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ था उसका एक बड़ा रीज़न ये था कि हमारे पास जो फॉरेक्स जो है वो काफ़ी कम हो गया था। इसके अलावा यहाँ पर DEFENCE पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंदर DEFENCE प्रोडक्शन डिपार्टमेंट और DEFENCE प्रोडक्शन जो है काम करेगा। और इसके अलावा यहाँ पर बताया गया कि हमारा प्लानिंग ये है कि अभी जो 209 आइटम्स इसमें इंक्लूड किए गए, अब इसको 1000 तक इंक्रीज़ करना है। और अभी DEFENCE मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो 85,000 करोड़ रुपए का है, जिसमें प्राइवेट सेक्टर का पार्टिसिपेशन जो है वो 18,000 करोड़ रुपए के आसपास हो जाएगा। सरकार का टारगेट ये कि DEFENCE जो है एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग के मामले में या DEFENCE के मामले में 1 लाख करोड़ रुपए तक जनरेट करो और दो हज़ार सैंतालीस तक जो है 5 लाख करोड़ रुपए DEFENCE मैन्युफैक्चरिंग में काम करें। इसके अलावा DEFENCE production and export promotion policy को लेकर भी लगातार काम हो रहा है, उसके बारे में भी डिस्कशन किया जा रहा है। इन सब के अलावा भारत की आर्मी की तरफ से, इंडियन आर्मी की तरफ से भी स्टेटमेंट दी गई है, क्वांटम लैब एस्टेब्लिशमेंट करी गई है मिलिट्री कॉलेज में, military college of telecommunication engineering के अंदर एमपी में, जो कि काम क्या करेगी, नेशनल सिक्योरिटी और काउंसिल सेक्रेटरीट के साथ मिलकर ये रिसर्च एंड ट्रेनिंग पर काम करने वाली है कि जो एमर्जिंग टेक्नोलॉजी डोमेन्स हैं इनके बारे में क्या चैलेंजेस है। या आप देखेंगे भारत की आर्मी के सामने भी कई तरह के चैलेंज है। अगर आप न्यू तरह के जो वार हो रहे हैं या इनडायरेक्टली जो फाइट हो रही है वो साइबर वार, फिर एक नया वर्ड आता है, इस तरह की चीज़ें, उनको लेकर क्या रिसर्च किए जा सकते हैं, क्या इनोवेशन किया जा सकते हैं और भारत के DEFENCE को और ज़्यादा कैसे मजबूत किया जा सकता है, उसको लेकर भी लगातार रिसर्च के बारे में डिस्कशन यहाँ पर किया गया है।
इसके बाद पेज नंबर तेरह, वर्ल्ड अफेयर, दुनिया भर में क्या चीज़ें हो रही है और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें उसके बारे में हम लोग बात करेंगे और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है उन सब चीज़ों के बारे में भी देखेंगे। सबसे पहले वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टर जनरल है उन्होंने ये बताया कि पूरी दुनिया इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन की सुनामी के लिए एक तरीके से उनको वार्न किया जा रहा है कि भा, भारत में नहीं पूरी दुनिया में जो हेल्थ केयर सिस्टम जो है ओवरवेलमिंग है और ये कहीं ना कहीं स्ट्रेस फेस करेगा अगर आपने एक प्रॉपर बिहेवियर नहीं किया। हम लगातार देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन के ओमिक्रॉन के जो केसेज है ये पूरी दुनिया के अंदर इंक्रीज हुआ है, ऐसा नहीं केवल भारत के अंदर, पूरी दुनिया में अफ्रीका और ख़ासकर वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री में बहुत तेज़ी से इंक्रीज हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि भाई पिछले कुछ दिनों में ही तेज़ी से इंक्रीज हुआ। ट्विन थ्रेट का मतलब क्या है, डेल्टा वेरिएंट तो था ही, अब ये ओमिक्रॉन वेरिएंट भी आपको नज़र आता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बोला कि सुनामी जैसी चीज़ें देखने को मिलती है, केसेस तेज़ी से इंक्रीज हो रहे हैं। इसमें यूनाइटेड स्टेट, फ्रांस, यहाँ पर बड़ी संख्या में केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। इसके अलावा एक मोरल सेम का भी एक इश्यू बताया गया। टारगेट ये था कि 2022 के 2021 के एंड तक हम लोग 40% पॉपुलेशन पूरी दुनिया को वैक्सीनेटेड करें, बट वो टारगेट अचीव नहीं हुआ। टारगेट ये भी था कि 2022 के मिड तक हम लोग एटलीस्ट 70% कवरेज करें, वो टारगेट भी अचीव नहीं हुआ। डब्ल्यू एच ए को एच ओ के इस टाइम पे 194 मेंबर कंट्री है, उनमें से केवल 92 कंट्री जो है 40% के टारगेट को अचीव कर पाएगी, ठीक है, कि सॉरी 92 मिस करेगी, मैं ये करेक्ट कर लें, 92 जो है 194 कंट्री में से ये मिस करेगी और 100 प्लस कंट्री ने ये टारगेट अचीव कर लिया है। लेकिन एक मॉरल सेम क्या है कि जो रिच कंट्री है, अमीर देश है, उन्होंने नेशनलिज्म के बारे, narrow nationalism, populism, hoarding of health tool, इस तरह की चीज़ें करके जो जिन लोगों जिन कंट्रीज़ के पास इकोनॉमिकली इतना स्टेबल नहीं है, जिनके पास पैसे की कमी है, वो कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शन किया और ये मॉरल सेम का इश्यू है। और आ, मैं एक स्टेटमेंट डेफिनेटली जो है रिपीट करूँगा, हमारे external affair minister S Jaishankar साहब की स्टेटमेंट है, जब सरकार से सवाल पूछा गया था कि जब हम दुनिया को वैक्सीने वैक्सीनेशन जो है सप्लाई कर रहे थे और जो क्रिटिसिज्म किया गया कि देश के अंदर सिचुएशन इतनी ख़राब, आप दुनिया में क्यों वैक्सीनेशन जो है सप्लाई कर रहे हैं, तो उसका रीज़न ये रिप्लाई ये किया गया था कि जब तक पूरी दुनिया सेफ़ नहीं होगी तब तक भारत भी सेफ़ नहीं है। देखिए ओमिक्रॉन वेरिएंट का बड़ा रीज़न ये भी है कि आपने पूरी दुनिया को तो वैक्सीनेशन करने को लेकर प्लान कर दिया, लेकिन अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को आपने तैयारी नहीं करी और अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में तैयारी नहीं करी गई या प्रॉपरली वैक्सीनेशन का प्रोसीजर स्टार्ट नहीं हुआ या कम वैक्सीनेशन हुआ, तो उसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है, ओमिक्रॉन जो है अब फिर से आपको फोर्स कर रहा है। जो बूस्टर डोज के बारे में डिबेट हो रहा है कि क्या बूस्टर डोज दी जानी चाहिए नहीं दी जानी चाहिए, दुनिया के ऐसी बहुत सारी कंट्री, ऐसे बहुत सारे रीजन है जिन्होंने वैक्सीनेशन इवन सुनी तक नहीं होगी या जिसके बारे में वैक्सीनेशन स्टार्ट ही नहीं हुआ होगा या बहुत ही कम परसेंटेज स्टार्ट हुआ होगा, उनमें कुछ ऐसा रीजन भी होगा जिन्होंने वैक्सीनेशन हो सकता है कि उनके एक भी वैक्सीनेशन ना लगी हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर ये मॉरल सेम का भी एक क्रिटिसिज्म किया गया डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल के द्वारा।
इसके बाद यहाँ पर क्योंकि एक कंट्री की आपको यात्रा करवानी तो मैं आपको लेकर जाऊँगा इसराइल के अंदर, और इसराइल में एक इवेंट हुआ उसके बारे में थोड़ा बता दूँ। फिलिस्तीन के जो प्रेसिडेंट हैं उनकी एक रेयर विजिट हुई है इसराइल के अंदर। फिलिस्तीन के प्रेसिडेंट जो जनरली, क्योंकि इन दोनों के रिलेशन बिल्कुल ख़राब सिचुएशन में बोल सकते हैं, अच्छे नहीं है, इस कॉन्टेक्स्ट में ये विजिट को काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। 2010 के बाद यहाँ पर फिलिस्तीन के प्रेसिडेंट मोहम्मद अब्बास की जो विजिट है ये अपने आप में बहुत महत्व रखते हैं। उसके बाद कुछ मेजर्स को अनाउंसमेंट किया गया कि हम कुछ आपको फंडिंग करेंगे या फिलिस्तीन के जो बिजनेसमैन है वो इसराइल के अंदर आ सकते हैं, वो सारी चीज़ें इसके अंदर मेंशन करी गई है। लेकिन इसराइल की जो विजिट करेंगे, इसराइल में काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको चीज़ें देखने को मिलेगी। आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़, आप मैप देखेंगे उसमें फ़िलिस्तीन क्यों नज़र नहीं आता, उसका एक बड़ा रीज़न ये है कि बहुत सारी कंट्रीज़ ने फ़िलिस्तीन को रिकग्नाइज नहीं किया है, और क्योंकि जो गूगल मैप है इसको लीड करता है, ये किसके अंडर काम करेगा, ये काम करेगा यूएस के अंडर। और अगर ये यूएस के अंडर काम करेगा तो इसका क्या मतलब हुआ कि यूएस के तो इसराइल के साथ एक एग्रीमेंट भी है और वो जो है वो बहुत ज़्यादा फ़िलिस्तीन को इतना सपोर्ट नहीं करता। इसराइल और फ़िलिस्तीन के बीच में बहुत ज़्यादा आपको गैप नज़र आएगा। फ़िलिस्तीन में अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपको वेस्ट बैंक, जेरूसलम, इसके अलावा गाजा स्ट्रिप, फ़िलिस्तीन की बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन केवल इस हिस्से में रहती है, गाजा स्ट्रिप में, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है। और कई बार क्या करते हैं इसराइल और इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा इश्यू रहते हैं। आपने हमास एक ग्रुप ज़रूर सुना होगा, तो हमास और इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा फाइट रहती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर डेड सी आपको देखने को मिलेगा। वेस्ट बैंक की इंटरेस्टिंग बात यह है कि वेस्ट में नहीं है, ये ईस्ट में पड़ेगा थोड़ा सा। तेल अवीव काफ़ी पॉपुलर जगह है जहाँ पर बहुत सारी एम्बेसीज आपको नज़र आएगी, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए इसमें देखने को मिलेगी। लेकिन कई बार आपके मन में ज़रूर आता होगा कि इसराइल और फ़िलिस्तीन में से भारत किसको चुनेगा, ये एक बड़ा क्वेश्चन होता है, टिपिकल क्वेश्चन होता है। अगर आप सेंटीमेंट के बेसिस पर देखेंगे, इमोशन के बेसिस पर देखेंगे, उस हिसाब से फॉरेन पॉलिसी चलती रही है। और भारत की फॉरेन पॉलिसी को आप हिस्टोरिकली एनालिसिस करेंगे तो भारत ने हमेशा बैलेंस की पॉलिसी को एस्टेब्लिशमेंट किया। इसका मतलब ये है कि फ़िलिस्तीन और इसराइल के मुद्दे पर अगर यूनाइटेड नेशन में वोटिंग हुई तो भारत वोट नहीं करने वाला, भारत एब्सटेन करेगा, यानी एक तरीके से वॉकआउट कर जाएगा। जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया था थोड़े दिन पहले, श्रीलंका के अगेंस्ट ह्यूमन राइट को लेकर एक वोटिंग हुई थी United Nation human right council में, भारत ने एब्सटेन कर लिया था। क्यों? अगर हम श्रीलंका के फेवर में वोट करते, ठीक है, यानी कि उनको ह्यूमन राइट का वायलेशन हुआ, तो इसका मतलब ये था कि श्रीलंका को कहीं ना कहीं हमारे रिलेशन जो उनसे प्रभावित हो सकते थे। सेकंड, अगर हम इनके अगेंस्ट वोट करते कि नहीं हम श्रीलंका को जो सपोर्ट, उनको वहाँ पर ह्यूमन राइट का वायलेशन नहीं हुआ, तो हमारी तमिल कम्युनिटी जो रहती है या तमिलनाडु के लोग हैं या एक तरीके से जाफना जो नॉर्थर्न श्रीलंका के अंदर है, वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित, उनके सेंटिमेंट जो है वो हर्ट होते। तो भारत इस तरह के इश्यूज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा अगर आप देखेंगे कि इस तरह के इश्यूज़ में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होगा और डायरेक्ट इनडायरेक्टली जो वो अब्सटेन करेगा। इसके अलावा अगर मैं आपको जानकारी दे दूं कि भारत का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस पूरे गल्फ कंट्रीज़ के अंदर, मिडिल ईस्ट के अंदर या वेस्टर्न एशियन कंट्री में। इन सब कंट्रीज़ के साथ भारत के रिलेशन बहुत अच्छे हैं। यमन तो खुद कन्फ्लिक्टेड एक कंट्री है, बाकी लगभग लगभग कंट्री के साथ हमारे बहुत अच्छे रिलेशन है, कोई इश्यू ऐसा नहीं है। इसराइल और फिलिस्तीन दोनों के साथ हमारा रिलेशन है। इसराइल के साथ थोड़ा सा झुकाव इसलिए क्योंकि इसराइल टेक्नोलॉजी का एक पावर हाउस है, तो बहुत सारे एग्रीमेंट भी उनके साथ आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर 40 नंबर पेज पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैं आपको डायरेक्टली जो है पॉइंट पर बात करूँगा। एक तो ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट के बारे में बताया गया और दूसरा जो है फिस्कल डेफिसिट के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर gross national sorry non performing asset का मतलब क्या है कि ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी संपत्ति जिसके वापस आने की पॉसिबिलिटी कम है, ठीक है। अब इसके बारे में बताया गया कुछ कंसर्न उन सब चीज़ों के बारे में। और सेकंड जो है एक वर्ड मेंशन किया गया फिस्कल डेफिसिट, राइट, राजकोषीय घाटा। अब राजकोषीय घाटा को लेकर सरकार के जो टारगेट है वो शायद कम पूरे हो। तो फिस्कल डेफिसिट होता है क्या, इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूँ। Fiscal deficit basically total revenue और टोटल एक्सपेंडिचर के आ, के बेसिस पर जो गैप होगा, यानी आपका टोटल इनकम जो होगी और जो टोटल एक्सपेंडिचर होगा उसके बीच में गैप होता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर रेवेन्यू डेफिसिट से थोड़ा सा डिफरेंट ये कि इसमें बोरोविंग भी ऐड हो जाती है और रेवेन्यू डेफिसिट में बोरोविंग इंक्लूड नहीं होती। मैं आपको एक और एग्जांपल से बताता हूँ कि बेसिकली फिस्कल डेफिसिट है क्या। मान लेते हैं कि आप आप अपने बाबू के लिए, जो भी आपका दोस्त है, आपका फ्रेंड है या आपकी वाइफ है, कोई भी हो सकता है, उनके लिए एक चॉकलेट लेकर ले लाने जाते हैं मार्केट से, ठीक है। आप वो चॉकलेट आपको एक सौ दस रुपये की मिल रही है, आपकी पॉकेट में केवल सौ रुपये है, केवल सौ रुपये है। आपका दोस्त आपके साथ गया तो आपने क्या किया, दस रुपये अपने दोस्त से वापस लिए, सॉरी उधार लिए, वापस नहीं बोलूँगा, उधार लिए और आपने वो चॉकलेट ली। लेकिन आपने जो दस रुपये लिए हैं इसका मतलब क्या है कि आपके ऊपर वो एक कर्ज है, आपके ऊपर आपका अमाउंट से आपके एक तरीके से जो आपका एस्टिमेशन था उससे ज़्यादा आपने खर्च किया, ठीक है। तो दस रुपये एक्स्ट्रा जो खर्च हुआ वो क्या हुआ, फिस्कल डेफिसिट में आप कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि फिस्कल डेफिसिट को हमेशा गलत नहीं माना जा सकता, फिस्कल डेफिसिट में या कई बार सरकार जो स्पेंडिंग करती है उसको गलत नहीं माना जा सकता, लेकिन एक लिमिटेशन होनी चाहिए। और fiscal responsibility and budget management act 2003 जो है वो भी कहीं ना कहीं इसी से रिलेट करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी आप लोगों के साथ हमने शेयर करी। तो आज के The Hindu के कंप्लीट एनालिसिस में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।